हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई ओफिशल यूटूब चैनल प्रशांच दुरेदी टुटोरियल्स देखे लास्ट लेक्चर जो अपलोड किया था वो था मिक्स्चर एलिगेशन का पार्ट वन इसके बाद अब हम बात करेंगे पार्ट टू में हम यहाँ पर क्या करेंगे अभी तक हम लोग जो भी क्वेशन सॉल्फ कर रहे थे वहाँ पर हम लोग दो क्वांटिटीज ले रहे थे अब यहाँ पर एक लेवल आगे और चलेंगे यहाँ पर हम लोग तीन कॉंटिटीज लेंगे वैसे तीन कॉंटिटीज का पूछा नहीं जा सकता है दो ही कॉंटिटीज आपके एक्जाम में पूछा जाएगा बट फिर भी बता दिता हूं कि शायद अगर आजाए तो आप एटलीस solve कर ले उसको तो चलिए स्टार्ट करते हैं सिर्फ और सिर्फ questions solve करेंगे चार और पांच questions हैं उनको solve करेंगे किस तरह के question आते हैं और कैसे solve क्या जाता है आप और आपको बस यही बोलूँगा इस part को देखने से पहले इसका part 1 जरूर देख लिजे वो आप देख लेंगे आपके सारे concept clear हो जाएंगे और इसके बाद ये वाले questions solve कर लेंगे इसके बाद मुझे नहीं लगता आपको mixture and allegations शायद ही कभी अब इसके बाद tough लगेगा तो चलिए start करते हैं अपने questions को solve करना देखिए पहला question बोला गया है in what ratio a person mix three kinds of rice costing rupees 1.20, 1.44, 1.74 so that the mixture may be worth rupees 1.41 per kg ratio पूछा गया है मतलब कि जो 3 kind के हमारे rice हैं उनका ratio पूछा गया है तो चलिए पहले start करते हैं देखिए क्या है देखिए पहले चीज़ तो यह आपको बताता है जो rupees 1.20, 1.44, 1.74 है जब सारी एक ही उसमें unit में दिया हो तो इसको पहले तो आप 1.20 आप क्या करेंगे बाद में जो है points से points cancel करेंगे decimals हटाएंगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है सीधे as it is 120 लिखिए 144 लिखिए आपको इसको solve करने में असानी रहेगी otherwise आप पहले वहाँ पर 1.20 लिखेंगे 1.44 फिर उसके बाद cancel करेंगे तो क्या है time waste होगा उससे better रहे पहले ही direct लिख लीजे तीन अलग-अलग quantity हैं हमने मान लिया A, B और C और जो mixture है वो दिया गया 1.41 यानि हमने ले लिया इसको 141 आप दिखिए जब तीन quantity आती ही तो आपको यहाँ पर क्या करना होता है यहाँ पर आपको दो बार allegation rule लगाना पड़ता है और जो सबसे important चीज है वो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप allegation rule लगाएंगे इसके पहले भी आपने जो पिछले पार्ट में question की है हम लोगों ने उसमें क्या किया था जो mixture quantity होती ही यह जा इसको बोलते है average value या बोलते है mean value यहाँ पर हम mixture quantity लेते थे यहाँ पर cheaper quantity और यहाँ पर dearer quantity मतलब कि जो mixture होता था यह क्या होता था इन दोनों के बीच में होता था मतलब अगर एक कम है तो एक ज़्यादा है एक कम है तो एक ज़्यादा है तो हमें जो यहाँ पर दो बार allegation rule लगाना यह दिहान रखना है कि एक quantity कम लेनी है दूसरी quantity ज़्यादा लेनी है तो हमारा mixture जो है 141 पहले हम ले लेते हैं A ले लेते हैं और B ले लेते हैं देखिए 120 जो है 141 से कम है चलेगा यहाँ पर 144 141 से ज़्यादा है बिल्कुल चलेगा allegation rule apply हो जाएगा बिल्कुल हो जाएगा चली apply कर देते हैं क्या होगा यहाँ पर difference 3 यहाँ पर 21 ratio क्या आगया 3 इस्टू 21 या फिर 1 इस्टू 7 कौन कौन सी quantity ली थी A और B अब क्या करना है अब दुबारा से allegation रखाना है अब फिर से लेना है एक quantity कम दूसरी quantity ज़्यादा 144 आप ले चुके हैं अब आपको क्या करना है अब एक बार लीजिए A वाली quantity एक बार लीजिए C वाली quantity यानि कि 120 और 174 और यहाँ पर 141 अब देखिए यह वाली एक quantity 141 से जो mean value है mixture है उससे कम है और दूसरी जो C वाली quantity यह से ज़्यादा है तो यहाँ पर भी allegation rule apply कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हैं यह कितना हो जाएगा 33 यह कितना हो जाएगा 21 ratio क्या हो गया 33 is to 21 यानि कि आ गया 3 से cancel करिए 11 is to 7 अब यहाँ पर देखिए quantity कौन से ली थी A और B ratio क्या है था 1 is to 7 यानि कि A is to B आ रहा है 1 is to 7 और यहाँ पर क्या लिया था A और C A is to C आ रहा है हमारा 11 is to 7 हमें चाहिए क्या है A is to B is to C हमें यह तीनों quantity कर रहा है चाहिए तो क्या करना देखिए जो common quantity होती है जैसे A आपका common quantity है जो common quantity होती उसको add कर देते हैं बाकी as it is लिख देते हैं यानि कि common quantity क्या है A है ना हमारी आपको पता common quantity क्या है A इसकी यहाँ पर value 1 यहाँ पर 11 दोनों का add कर देज़े क्या हो गया 12 B का कितना है 7 C का कितना है 7 as it is लिख दीजे यही हमारा answer है A is to B is to C क्या आ गया आपने शायद ratio में पढ़ा हो गई है अगर नहीं आता हो तो ध्यान रख लिजे अगर quantity is same नहीं दी जाती है तो हमें quantity same बनानी पड़ती है अब यहाँ पर दो common मिल गया हमें A B common है A B common है तो जो common होता उसको add कर देते हैं बाकी as it is लिख दीजे so answer हमारा आ गया 12 is to 7 is to 7 next question बिल्कुल same वैसा ही है पिछले पार्ट में जो पिछला वीडियो था उसमें मैंने आपको बताया था जो allegation rule लगता है यह कहां पर लगता है allegation rule की एक खासियत होती है यह सिर्फ वहीं लगता है जहां पर unit same होती है unit same होती और मैंने आपको पिछला इस type का question भी कराया था यहां पर costing मतलब की cost price दिया गया है यह सब cost price है और यहां पर sold हुआ है यानि की selling price है 96 rupees जो है यह selling price है तो हमें क्या करना है इसको cost price में convert कर लिजे जब cost price में convert करेंगे तो क्या हो जाएगा profit है 20% यानि की 120% is equal to 96 cost price को कितना लेता है 100% is equal to what cross multiply कर जिए 0 से 0 cancel 960 divided by 12 80 यानि की यह आगया हमारा cost price अब देखिए बिल्कुल सेम वैसा ही question बढ़ गया पहले वाले की तरह तीन quantities मिल गई A, B and C क्या क्या है 60, 75, 100 और यहां पर क्या मिल रहा है 80 96 मत लिजेगा 96 selling price है allegation वहीं लगता है जहां पर unit same होता है तो हमने इसको क्या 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 cost price में convert कर लिया अब यह क्या हो गया 80 हो गया अब देखिए यहां पर बिल्कुल सेम वैसा ही question है allegation rule लगाएंगे कैसे लगेगा अब यहां पर आप देखिए A quantity जो A वाली है यह तो 80 से कम है यह भी 80 से कम है हमें चाहिए क्या होता है एक quantity mixture quantity या mean value से एक कम होनी चाहिए एक ज़ादा होनी चाहिए यहां पर दोनों कम है तो हम क्या करेंगे एक में A ले लेंगे दूसरे में C ले लेंगे किसका आया है A इस्तू C का अब देखिए अब हम उठा लेते हैं B और C B और C में देखिए A quantity आपकी इससे कम है mean value से दूसरी quantity इससे ज़ादा है बिलकुल allegation rule apply कर सकते हैं 75 hundred और 80 और यह क्या है B और C बस आ गया कितना है 20 और यह 5 कर दीजे कितना होगा 4 is to 1 क्या आगया यह B is to C अब देखिए A is to C आपका मिल रहा है 1 is to 1 B is to C 4 is to 1 चाहिए क्या A is to B is to C अब मैंने बताया था जो common quantity होती उसको add कर देते हैं बाकी as it is लिख देते हैं तो 1 plus 1 कितना हो जाएगा 2 B का कितना है यहाँ पर B का पार्ट कितना है 4 4 A का पार्ट कितना है 1 1 यह हो गया हमारा आंसर 1 is to 4 is to 2 मुझे लगता है आप शायद आपको allegation या mixture allegation आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा next question देख लेते हैं वो भी बिल्कुल वैसा ही question है जैसा भी second किया है third question बिल्कुल as it is है उसको भी एक बार करके देख लेते हैं देखें क्या बोल रहा है a trader mixes three varieties of rice costing दिस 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 20, 24, 30 and sells the mixture at sells the mixture m i x mixture at a profit of 20% at rupees 30 per kg पहले आपको देखी यह पता यह क्या है cost price है यह सारे cost price है यह क्या है selling price है पहले इसको convert करना है किसमें बदलना है cost price में तो 20% profit पे बेचा है यहनि कि 120 is equal to 30 तो 100 कितना हो जाएगा cross multiply करिए यह यह cancel हो जाएगा 300 divided by 12 यह आपका आ जाएगा 25 25 आ गया 25 क्या हुआ आपका cost price अब बिल्कुल as it is पहला और दूसरा question बिल्कुल as it is है तो क्या हो जाएगा 3 quantity 20, 24, 30 mean value क्या मिल रही है 25 अब इसको solve कर लीजे मुझे लगता आप शायद आप लोग कर लेंगे इसको चलिए करके बता देता हूँ देखिए फिर वही है एक quantity कम एक quantity ज्यादा यहाँ पर ये दोनो quantity कम है A भी कम है B भी कम है C ज्यादा है तो हमें क्या करना है एक बार A ले लिजे एक बार C ले लिजे और दूसरी बार में B उठा लिजे और C उठा लिजे, लगा दीजा एलिगेशन, चलिए, स्टार्ट कर देते हैं, 20, 30, 25, कितना हुआ, 5 और 5, रेशियो क्या आगया, 1 is to 1, किसका आईए, A और C का, A is to C is equal to 1 is to 1, अब दूसरा उठा लिजे, 24, 30, यह क्या है, B और C, यहां कितना है, 25, यह कितना है, 1, इधर कित C, कौन सा पार्ट कॉमन है, A is to C, 1 is to 1, B is to C, 5 is to 1, देखिए, फटा फट कर देंगे, तभी आपका एक्जाम क्वालिफाई होगा, जितना जल्दी से जल्दी करेंगे, उतना ही आपके लिए बैटर होगा, अब यह C कॉमन है, कॉमन पार्ट को एड़ करती है, 1 प्लस 1, 2 ह हो गया, बाकी as it is लिखती है, 1 is to 5 is to 2, यह आगया हमारा A, B, C का रेशियो, अब देखिए उसमें बोल कहा रहा है, last में, how many kgs of the second variety will be in the mixture, if 2 kg of third variety is there in mixture, अब देखिए क्या है, रेशियो क्या दिया गया है, A, B, C क्या रहा है, 1 is to 5 is to 2, वो बोल रहा है कि अगर third variety, यानि कि C, इसमें 2 kg है, तो पूछा है, second variety में कितना होगा, अब देखिए, यहाँ पर पहले से 2 लिखा हुआ है, और वही वो बोल रहा है, कोई भी unit हो सकती, उसने बोल दिया, यह 2 kg है, तो second variety कितना है, part है, 5 part है, यानि कि यह कितना हो जाएग अगर वो बाली जब बोल देता कि, जो तीसरी quantity है, यहाँ पर 6 kg है, 6 kg है, तब क्या होता, तो 2 part is equal to 6 kg, दो part बराबर 6 kg, वो बोलता अगर तीसरी quantity में 6 kg है, तीसरी quantity का part कितना था, 2, यानि कि 2 part is equal to 6 kg, तो एक part कितना हो जाएगा, 3 kg, जब एक part 3 kg हो जाएगा, आप से पू 1 part है, 3 kg, तो 5 part कितना हो जाएगा, 3 into 5, 15, बस या आपका answer हो जाएगा, तो question को बहुत ध्यान से पढ़िएगा, उसके बाद ही करिएगा, तीन question होगा आपके, बहुत असान असान से है, मुझे लगता आप शायद आपको पूरा एकदम clear हो गया होगा, चलिए अब इस तरह अब यह question देख लेते हैं, यह आता है, चौथा question है, थोड़ा सा अलग type का है, different type है, इसको भी देख लेते हैं, देखिए, क्या बोला है question में, how many liters of water should be added to a 30 liter mixture, यानि कि, जो mixture है, वो क्या है, milk और water का है, और mixture है कितना, 30 liter, mixture जो है मारा, वो 30 liter का है, और उसमें है क्या क्या, milk है और water है, और बोला है, mixture of milk and water, containing milk and water in the ratio of, in the ratio of 7 to 3, यानि कि, milk और water का जो ratio given है आपको, वो given है कितना, 7 to 3, such that, इसमें बोला है कि, कितने liter water add किया जाए, 30 liter mixture में, कि, जो ratio 7 to 3 था, जो resultant mixture है, वो उसमें क्या है, 40% water है, मतलब कि, जो यह हमारे पास mixture दिया गया है, उसमें 40% water है, resultant mixture, मतलब कि, अब आपको पता है, 40% अगर water है, mixture में 40% water है, तो 60% क्या होगा, बचा हुआ, जो पूरा mixture है, 40% water है, तो 60% आपका milk ही तो होगा, क्या होगा, मिल्क होगा, अब यह आप देखिए, यहाँ पर, वो बोल रहा है, जो resultant mixture आया है, जो resultant mixture आया है, उसमें 40% water है, यानि कि, 60% milk हो जाएगा, तो इसका ratio क्या हो जाएगा, milk और water का, 60 divided by 40, यानि कि, क्या आगया, 3 divided by 2, यह क्या है, यह resultant mixture है, यह है resultant mixture, ratio कितना दिया है, 3 to 2, और जो पहले था mixture, उसमें ratio कितना था, 7 to 3 का, तो 7 to 3 हमारा बाद में क्या बन गया, 3 to 2 बन गया, यही तो बना, पहले 7 to 3 था, बाद में जो resultant mixture था, वहाँ पर ratio हो गया, milk और water का, 3 to 2, अब हमें क्या करना, इसको बराबर करना, कैसे बराबर होगा, यहाँ पर 3 से multiply कर दीजे, यहाँ पर 7 से multiply कर दीजे, अब उपर multiply किया है, तो नीचे denominator में भी करेंगे, कि milk जो है, इसका मतलब 21 पार्ट है, इसको आप 21 लीटर बोल सकते हैं, और यह क्या है, 9 लीटर है, यह क्या है, यह क्या है, 9 लीटर है, अब यहाँ पर देखिए, जो नया mixture था, उसमें कितना हो गया, 9 से कितना हो गया, 14 लीटर हो गया, जो नया mixture हमारा बना है, जो पहले क लिटर यानि कितना बढ़ गया 5 लिटर बढ़ गया 5 लिटर हमारा वाटर बढ़ गया यही हमसे question में पूछा गया है how many liters of water should be added to a 30 लिटर mixture 5 लिटर add किया जाएगा जब 5 लिटर add करेंगे तो ratio क्या हो जाएगा हमारा milk और water का 60 to 40 का ratio हो जाएगा यही इसका हमारा answer है 5 लिटर अगला question बिल्कुल same fourth question की तरह है एकदम डिटो ऐसा ही question है थोड़ा सा सिर्फ language में difference है और कुछ नहीं है इसको एक बार अपनी तरफ से कोशिश करिएगा और इसका answer comment box में post करिएगा चलिए थोड़ा सा हिंड मैं आपको दे देता हूँ अगर आपको नहीं समझ में आ रहा देखिए यहां पर आपको पहले का ratio दिया गया है कितना है milk और water का 7 is to 3 यहीं तो दिया आपको और उसमें बोला है कि जब हम 160 ml इसमें water add कर देते हैं जब water add कर देंगे तो बोला है जो नया ratio हो जाएगा वो हो जाएगा 1 is to 1 का तो पहले आपको क्या करना है पहले आपको quantity बराबर करनी है milk को बराबर कर दीजिए 7 से multiply कर दीजिए तो क्या हो जाएगा यहां पर 7 by 7 यही तो हो जाएगा यह 7 by 3 हो जाएगा यह 7 by 7 हो जाएग वाटर हमारा 4 पार्ट बढ़ गया अब बोला गया है कि वाटर बढ़ा कितना हमने कितना अड़ किया है पूछा गया है इसमें हमको ये बताना है कि जो a mixture contains milk and water the quantity of water in the original mixture original mixture कौन सा था ये वाला यहाँ पर water की quantity बतानी है किसकी quantity बतानी है water की quantity अब ये आपको सोच के बताना है कितना होगा इसका answer इसका answer कमेंट में पोस्ट करिएगा ये answer नहीं होगा जो भी यहाँ पर निकला है ये answer नहीं है आंसर आपको बताना है कि इसमें कितना होगा मैंने एक part is equal to बता दिया बाकी आपको बताना है तो I hope आपको mixture and allegation पूरा समझ में आ गया होगा प्रेक्टिस करिए जितने questions प्रेक्टिस कर सकते हैं बुक से प्रेक्टिस करिए नहीं समझ में आता है कुछ भी करिए कैसे भी करिए प्रेक्टिस करिए और उसके बाद यहाँ पर पूछिए आपको reply जरूर दिया जाएगा so thank you so much guys thank you for watching